हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 के बारे में Exam से कुछ घंटे पहले हम टॉपिक को इस लेसन पर इस फोकस चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं डिटेल में डिस्कस। सबसे पहले आपके बुक को देखें MHI-06, जिसके अंदर में इन युगों के दौरान सामाजिक किस तरीके से अलग-अलग टाइम स्ट्रक्चर था उसके अंदर में का विकास, इसके बारे में आप इस, इस बुक को टोटल 8 पार्ट में डिवाइड किया गया है, 8 ब्लॉक में डिवाइड किया गया है। अगर आप 8 ब्लॉक को देखो तो हर ब्लॉक के अंदर में 4 से 5 को देखने के लिए मिलेंगे। टोटल 32 लेसन आपको पूरे बुक के अंदर में कवर करने। स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट ब्लॉक से। फर्स्ट ब्लॉक जहाँ पे हम बात करते हैं प्रस्ताव के बारे में, के बारे में 3 लेसन। इस फर्स्ट ब्लॉक के अगर आप 3 लेसन देखो, तीनों में से एक क्वेश्चन बना Exam के अंदर में फर्स्ट ब्लॉक में से, जिसमें से अगर आप पहले लेसन को देखोगे तो पहले लेसन में पूछा जाता है कि भारतीय इतिहास के अध्ययन के विभिन्न, अगर आप भारतीय इतिहास के बारे में ये चीज़ सोसाइटी का स्ट्रक्चर इस प्रकार से था, सोसाइटी के स्ट्रक्चर में इस तरह से बदलाव हुआ, तो आपको पता कैसे चला, जानकारी का स्रोत क्या है, किस आधार पर आप इन चीज़ों को बताते हो, इसके बारे में कुछ एक इंपॉर्टेंट, मतलब इससे पूरा ना जो आपका व्यू है कि किस तरीके से आगे जो भी आप बुक के अंदर में पढ़ोगे या जो बताओगे वो आपका क्लियर होता चला जाता है। क्या स्रोत है, क्या जरिया है जिससे आपको स्रोत क्या है उसके बारे में आपको बताना, ठीक है, समझ में आता है। सेकंड चैप्टर जहाँ पे हम बात करते हैं शिकार संग्रहण, प्रारंभिक कृषि समाज और पशुचारण के बारे में। जो आरंभिक मानव समाज सेम इसी आधार पर सीक्वेंस पे आधारित था। पहले उन्होंने शिकार और संग्रहण पे अपना जीवन व्यतीत किया, फिर उसके बाद कृषि समाज की ओर बढ़ना शुरू किया, फिर पशुचारण की ओर बढ़ गए। तो किस तरीके से उनका जीवन व्यापन का तरीका था आरंभिक मानव समाज के बारे में हम, तो शिकार संग्रहण से पशुपालक खाना से, फिर उसके बाद में कृषि और पशुचारण की ओर अग्रसर हुए। तो जो पूरा उनका जीवन चक्र था ना, जो पर इम्पैक्ट रहा उनके आसपास में, सोसाइटी किस प्रकार से था, जीवन व्यापन तरीका किस प्रकार का था, ठीक है, सामाजिक संरचना किस प्रकार का, इसके बारे में आता है। थर्ड चैप्टर की अगर मैं बात करूं, हड़प्पा सभ्यता और अन्य ताम्रपाषाण संस्कृति रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है। यहाँ पे नॉर्मली पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के समाज प्रकार का है, हड़प्पा सभ्यता का पतन किस प्रकार से हुआ, ठीक है, लोगों का जीवन व्यापन करने का आधार किस प्रकार का था, हड़प्पा सभ्यता की संरचना किस प्रकार से हुई, ये सारे क्वेश्चन इस चैप्टर के अंदर में बनकर आ सकते हैं। अगर मैं एंड ऑफ द ब्लॉक के बारे में बात करूं तो इस ब्लॉक के अंदर में जो आपका पहला लेसन उसको आपको थोड़ा सा टाइम देकर पढ़ने की, आपका जो सेकंड लेसन और थर्ड लेसन आप उसको बनाकर भी कर सकते हो, क्योंकि आपने फर्स्ट ईयर के अंदर में कई बार मैंने इस टॉपिक को वीडियो के अंदर डिस्कस किया है। तो चलिए सेकंड ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट जो चैप्टर है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, स्रोतों के बारे में कि क्या जानकारी के स्रोत वो आपके पूरे भारतीय इतिहास को लेकर। सेकंड ब्लॉक की ओर बढ़े तो संक्रमणाधीन जो संस्कृतियां थी ना, किस तरह से संक्रमण हुआ, एक से दूसरे जगह फैली संस्कृतियां, उसके बारे में हम संक्रमण मतलब यहाँ पे कोई वायरस की बात नहीं कर रहे, मतलब एक जगह से दूसरी जगह कैसे विस्तार हुआ संस्कृतियों के अंदर में, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। तो यहाँ पे लेसन नंबर फोर से लेकर सेवन तक आते हैं, टोटल फोर लेसन आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए मिलता है, जिसमें अगर सबसे पहले बात करें वैदिक साहित्य और समाज के बारे में कि इसके अंदर में कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पे देखोगे ना तो संगोत्रीय संबंध किस प्रकार से होते हैं, टिप्पणी बेस क्वेश्चन आ जाता है। वर्ण का विकास किस प्रकार से हुआ, ये टिप्पणी बेस बनकर आ जाता है क्वेश्चन। तो ये कुछ टॉपिक यहाँ पे रहेंगे इस वाले चैप्टर के अंदर में जो टिप्पणी बेस क्वेश्चन के अंदर में पूछे जाते हैं। एक आपका क्वेश्चन जो आपका चैप्टर नंबर फाइव है, इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है, जहाँ पे लोह युगीन संस्कृतियों के बारे में पूछा जाता है। लोह युगीन संस्कृतियों के अंदर में सामाजिक ढांचे किस प्रकार, लोह युगीन संस्कृति मतलब का क्या होता है, वहाँ पे लोहे का उपयोग किया गया, जिस टाइम पर जो औजार बनाए जाने लगे उसकी डिपेंडेंसी लोहे पे ज़्यादा बढ़ने लगी, उसको हम लोह युगीन संस्कृति के तौर पे देखते हैं। तो लोह युगीन संस्कृति किस प्रकार से ये क्वेश्चन बन आता है। साथ ही साथ चैप्टर नंबर सिक्स की ओर जाओगे तो उत्तर भारत में सामाजिक धार्मिक हलचल, बौद्ध धर्म और जैन धर्म के उदय के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। तो one of the important chapter इस ब्लॉक का आपका रहने वाला है, जिसके अंदर में जैन धर्म की उत्पत्ति कैसे हुई, बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत क्या थे, उनकी उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, ठीक है, हीनयान महायान कहते हैं, ये टिप्पणी बेस्ड टॉपिक के तौर पे, ठीक है, ये कुछ चैप्टर इसमें इंपॉर्टेंट रहे। मेनली अगर बात करूँ chapter number six one of the most important topic आपका रहेगा इस ब्लॉक का, जिसको आपको थोड़ा डिटेल में पढ़ने की जरूरत है और आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा बौद्ध धर्म और जैन धर्म, इनके शिक्षा क्या थी, किस तरह के इनके सिद्धांत थे, इनका उद्देश्य क्या था, ठीक है, किस तरह से इनकी उत्पत्ति हुई, किस तरह से पूरा मतलब फैलाव हुआ, विस्तार हुआ, इन सभी के बारे में आपको हर एक क्वेश्चन के हिसाब से पढ़ना, तो टाइम जरूर देना पढ़ने पड़ेगा। साथ ही साथ चैप्टर नंबर सेवन की ओर बढ़े, मध्य और प्रायद्वीपीय भारत में बौद्ध धर्म का अभ्युदय के बारे में देखें तो किस तरीके से ना बौद्ध धर्म का या जैन धर्म का प्रसार हुआ, किस तरीके से उनका विस्तार हुआ। जैसे कि आप देखोगे कि अशोक जो सम्राट अशोक थे, उन्होंने अपने बच्चों को बौद्ध धर्म के प्रसार पे लगाया, अलग अलग जगह पे भेजा बौद्ध धर्म के प्रचार पर। तो किस तरीके से इसका प्रसार हुआ, अभ्युदय हुआ, इसके बारे में क्वेश्चन आता है, बट कुछ खास यहाँ पे क्वेश्चन नहीं। इस ब्लॉक की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो चैप्टर नंबर सिक्स है मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला आपके लिए। चैप्टर नंबर फोर में से कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनकर आता है, तो अगर आप टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए इंटरेस्टेड हो, करना चाहते हो, तो वहाँ पे को स्टडी करके चल सकते हो। चैप्टर नंबर फाइव भी एक एवरेज क्वेश्चन इसके अंदर बन जाता है कि लोह युगीन संस्कृति के टाइम पर किस तरह से सामाजिक संरचना था, किस प्रकार ढांचा था, ये क्वेश्चन बन चैप्टर नंबर सिक्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं, ब्लॉक नंबर थर्ड। अगर मैं ब्लॉक नंबर थर्ड की बात करूँ तो ब्लॉक नंबर थर्ड के अंदर हम बात करते हैं प्रारंभिक ऐतिहासिक समाज छठी शताब्दी से लेकर चौथी चौथी शताब्दी ईस्वी तक के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। अगर आप इस ब्लॉक को देखोगे तो टोटल यहाँ पे आपके चार लेसन बन जाते हैं, चैप्टर नंबर नाइन से लेकर चैप्टर नंबर इलेवन तक का आपका यहाँ पे लेसन रहेगा। चैप्टर नंबर नाइन से इलेवन तक की बात करें, एट से इलेवन तक की बात करें, सॉरी, तो एट से इलेवन तक की देखोगे तो यहाँ पे पहला जो चैप्टर आपको बनकर आता है शहरी वर्ग के बारे में बनकर आता है कि शहरी वर्ग व्यापारी, शिल्पकार और खेतिहर बस्ती किस प्रकार की थी। अगर आप स्टार्टिंग के टाइम पीरियड को देखोगे तो स्टार्टिंग के टाइम पीरियड में क्या था कि लोगों का जीवन व्यापन करने के लिए शिकार और संग्रहण पर निर्भर थे। जो आरंभिक मानव थे शिकार और संग्रहण पर निर्भर थे। समय के साथ में परिवर्तन हुआ, औजारों में परिवर्तन हुआ, उसके बाद वो पशुपालक खाना बदोश के तौर पर जीवन व्यतीत करने लगे। फिर धीरे धीरे स्थायी निवास का तलाश करने लगे, कृषि की ओर अग्रसर हुए, ठीक है, पशुचारण की ओर अग्रसर हुए। तो ये सारा कुछ एक प्रोसेस था, किस तरीके से परिवर्तन हुआ। यहाँ पे एक नया वर्ग का उदय हो जाता है, शहरी वर्ग जिसे हम बोलते हैं, जो कृषि के अलावा दूसरी चीजें करते थे, जैसे व्यापार के लिए कार्य करते थे, शिल्पकार के तौर पर रहते थे, और खेतीहर बस्तियों का अलग अलग धीरे धीरे विस्तार। खेतीहर बस्ती का विस्तार होना क्या मतलब, देखो आज के समय में मैं जिस जगह रहता हूँ कुछ समय पहले तक यहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा थे, ठीक है, खेती बाड़ी हुआ करती थी, पर अब लोग बढ़ने लगे। इसके कारण से क्या हुआ कि वो ज़मीनें खत्म हो गई और यहाँ पे लोगों ने घर बनाकर रहना लगा रहने लगे। तो किस तरीके से खेतीहर बस्ती का निर्माण हुआ, किस तरीके से ज़मीनों का विस्तार हुआ, खेतों का विस्तार हुआ, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस इस चैप्टर के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। अगर मैं इस चैप्टर के क्वेश्चन के बारे में बात करूँ तो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है यहाँ पे, भारत में दूसरे शहरीकरण की प्रकृति को बताइए। किस तरीके से दो अलग अलग शहरीकरण के चरण रहे भारत के अंदर में, वो डिफाइन किया जाता है। जिसमें अगर आप पहले चरण को देखोगे तो सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी, जहाँ पे कि जो शहरीकरण का एक बेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है, किस तरीके से वहाँ पे नगर निर्माण किया गया, किस तरह से संरचनाएं थी नगरों के, उसको लेकर सिंधु सभ्यता को हम स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे पहला चरण उसको माना जाता है और दूसरा चरण अगर मगध देखोगे तो मगध को माना जाता है। दूसरा चरण में मगध सोलह महाजनपदों का लीड कर रहा था, किस तरीके से सोलह महाजनपदों का निर्माण हुआ, मगध का निर्माण किस तरह से हुआ, मगध की खासियत क्या थी, किस तरह से विस्तार हुआ, प्रशासन नीति किस प्रकार, इसको डिफाइन कर। यहाँ पे क्वेश्चन आपका शहरीकरण से लेकर आता है कि भारत के अंदर में दूसरा शहरीकरण किस प्रकार, कुछ खास चैप्टर नहीं रहेगा ये वाला चैप्टर। अगले चैप्टर की ओर बढ़े तो यहाँ पे चैत्य विहार और उनका आदिवासी समूह के साथ में अंत संबंध संपर्क के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है चैप्टर नंबर नाइन। इसको अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बौद्ध धर्म से रिलेटेड आता है, जो one of the important question रहेगा आपके लिए। बौद्ध धर्म की प्रमुख विशेषता क्या थी, क्या खासियत था बौद्ध धर्म, ठीक है, सम्राट अशोक का क्या योगदान रहा बौद्ध धर्म के अंदर में, ये दो क्वेश्चन बनकर आता है। जैसे अभी मैंने सम्राट किया था कि उन्होंने अपने बच्चों को बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लगाया था, दूसरे जगह भेजा था कि आप बौद्ध धर्म का प्रचार कीजिए। तो यहाँ पे बौद्ध धर्म की विशेषता क्या है और ये क्वेश्चन सम्राट अशोक के योगदान के रिलेटेड। चैप्टर नंबर नाइन के अंदर में कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन भी देखने के लिए मिलता है, जिसमें से चैत्य विहार से रिलेटेड टॉपिक के बेसिस पे टिप्पणी भी पूछी जाती है। अगर आप आगे बढ़ोगे तो चैप्टर नंबर टेन, जहां पे हम बात करें तमिल कम, जो प्रारंभिक तमिल समाज था, ठीक है, उसके अंदर में किस तरीके से जो क्षेत्र और उनकी संस्कृतियों का वीर पूजा की परंपरा थी, ठीक है। यहाँ पे आपका अगर देखोगे तो बौद्ध धर्म, जैन धर्म तथा हिंदू ग्रंथों के अनुसार में पति पत्नी कर्तव्य क्या है, मतलब यहाँ सॉरी यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो पूरा जो संगम काल था, सॉरी मैं यहाँ पे ना अगले चैप्टर की ओर बढ़ गया था विवाह और पारंपरिक वाले के अंदर में।
चैप्टर नंबर टेन के अंदर में जो तमिलकम समाज है, मतलब तमिलकम समाज के बारे में जानकारी का स्रोत क्या है, कैसे आपको पता चलता है तमिलकम समाज, क्या उनकी संस्कृति, किस तरीके से वो पूरा चीज़ों को रेगुलेट करते थे, प्रारंभिक ऐतिहासिक सभ्यता किस प्रकार की थी उनकी, इसके बारे में पता कैसे चलता, स्रोत क्या है, ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, जिसमें से हमारे अध्ययन स्रोत अगर आप देख के चलोगे तो संगम जो युग के जो संगम ग्रंथ थे उनको मानकर चलो, तो एक अच्छा क्वेश्चन रहता है। चैप्टर नंबर इलेवन जिसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनकर आता है, जिसमें अगर आप देखोगे तो हिंदू धर्म के अनुसार में जो पति पत्नी का कर्तव्य क्या था, ठीक है, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म के अनुसार पति पत्नी का कर्तव्य किस प्रकार, ठीक है, दोनों के कर्तव्य को डिफाइन किया। अगर आप इसको पढ़ रहे हो ना तो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है पति पत्नी के कर्तव्य को लेकर कि किस तरह से दोनों का रोल बनता है, ठीक है, किस तरह से एक अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, क्या चीज़ें हैं, किस तरह से चलता है, किस तरह से पूरी जो उसकी इर्द गिर्द सराउंडिंग है, ठीक है, किस तरह से रिस्पॉन्सिबल होती है चीज़ों को लेकर, वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। साथ ही साथ आप देखोगे तो विवाह के प्रकार, किस तरह के कितने विवाह होते थे, तो टोटल आठ तरह के विवाह होते हैं, ठीक है। जैसे आज के समय में लव मैरिज होता है, अरेंज मैरिज, अलग अलग तरह के होते हैं ना, तो उसी तरह से गंधर्व विवाह, ठीक है, दैत्य विवाह, अलग अलग तरह के आठ विवाह होते हैं। किसी और टॉपिक के अंदर डी वीडियो के अंदर में हम वो भी डिस्कस करेंगे के बारे में भी, ठीक है। आगे बढ़े इस इसके अंदर में तो आपको वर्ण जाति से रिलेटेड टॉपिक आपको चैप्टर नंबर इलेवन के अंदर में, अगर पूरे इस ब्लॉक की अगर मैं बात करूँ कि किस टॉपिक को पढ़ना चाहिए, तो चैप्टर नंबर एट का जो शहरीकरण का टॉपिक है उसको थोड़ा सा पढ़ना है आपको। चैप्टर नंबर नाइन के टॉपिक को पढ़ना है जिसके अंदर में बौद्ध धर्म की प्रमुख विशेषता रिलेटेड क्वेश्चन कई बार बनकर आता है। बाकी अगर आप देखोगे तो कुछ खास यहाँ पे है, बट यहाँ पे अगर चलोगे तो चैप्टर नंबर टेन को पढ़ सकते हो तमिलकम समाज के बारे में कि किस प्रकार से, अगर कोई क्वेश्चन आगे भी, क्योंकि तमिलकम समाज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा तो यहाँ पे एक बेस आपको समझ में आ जाए कि हाँ ये टॉपिक है तो इधर आगे पढ़ के चल सकते हो। तो चैप्टर नंबर नाइन इंपॉर्टेंट रहेगा। चैप्टर एट का शहरीकरण का टॉपिक पढ़ सकते हो। चैप्टर अगर मैं आगे बात करूँ यहाँ पे फोर्थ ब्लॉक की ओर जाएं कि फोर्थ ब्लॉक के अंदर में क्या, तो फोर्थ ब्लॉक के अंदर में टोटल चार चैप्टर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके अंदर में हम बात करते हैं चैप्टर नंबर ट्वेल्व से लेकर फिफ्टीन तक के बारे में। प्रारंभिक मध्यकालीन समाज, जो मिडाइवल समाज था, मिडाइवल सोसाइटी थी, किस प्रकार की थी। अगर आप देखोगे चैप्टर नंबर ट्वेल्व के अंदर में तो यहाँ पे मध्यकालीन समाज के अंदर में क्या परिवर्तन हुआ, ठीक है, जो मध्यकालीन समाज था, प्रारंभिक मध्यकालीन समाज, उसके अंदर में क्या परिवर्तन हो रहा था, किस तरह से परिवर्तन था, इस रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है, बट कुछ खास नहीं रहेगा। शहरों में जो शहरों का पतन था ना, उसके कारण से कृषि विस्तार, मतलब शहरों का पतन हुआ कैसे, पतन की समस्या किस प्रकार की थी, कृषि विस्तार, भू अनुदान और मध्यस्थों का विकास किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन चैप्टर नंबर थर्टीन के अंदर में बनकर आता है। तो ये वाला चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा, क्योंकि इसके अंदर में क्वेश्चन आपका सामंतवाद से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है कि सामंतवाद है क्या, भारत के अंदर में सामंतवाद किस प्रकार से रहा, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो आपको यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर इस पूरे टॉपिक के अंदर में, ब्लॉक के अंदर। यहाँ पे सामंतवाद क्या है भारतीय संदर्भ के अंदर में, और सामंतवाद तथा शहरी पतन की अवधारणा। देखो कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल माना जाता है सामंतवाद के पतन के पीछे शहरीकरण का। अगर शहर का पतन हो रहा है या शहर का विकास हो रहा है तो सामंतवाद के ऊपर में उसका देखा गया। तो किस तरीके से जो, जो सामंतवाद था तथा शहरी पतन की अवधारणा रही, इसके बारे में क्वेश्चन बने। कृषि विस्तार किस प्रकार से हुआ, भू अनुदान जैसी व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये भी एक टॉपिक इंपॉर्टेंट रहे। भू अनुदान जैसी व्यवस्था ना, बृहदे अनुदान, ठीक है, इस तरह से कई सारे टॉप मतलब आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। जो भू अनुदान का एक प्रकार था वो आपको यहाँ पे बताना होगा। तो टीपीडी बेस्ड क्वेश्चन भी बनकर आता है, बाकी चीजें भी इसमें बनकर आती है। चैप्टर नंबर 14 की ओर बढ़ोगे तो वर्ण और जातियों का प्रसार और सुदृढ़ीकरण के बारे में टॉपिक बनकर आता है, जिसमें और वर्ण और जातियों का किस तरह से प्रसार हुआ ये टॉपिक रहता है, पर कुछ खास यहाँ पे रहेगा नहीं। अ, अगला चैप्टर अगर आप देखोगे चैप्टर नंबर 15, जहाँ पे हम बात करते हैं समाज में धर्म के बारे में, इस समाज के अंदर में धर्म किस प्रकार का है। तो प्रारंभिक मध्यकाल में धर्म की जो मुख्य विशेषता थी, किस तरह से स्टार्टिंग के टाइम के अंदर में थी ना, वो यहाँ पे डिफाइन करो। अगर आप पूरे ब्लॉक को देखोगे तो पूरे ब्लॉक ब्लॉक के अंदर में जो चैप्टर नंबर 13 है, समाज में जो पतन की समस्या, ठीक है, शहरों की पतन की समस्या, सॉरी शहरों की पतन की समस्या, कृषि विस्तार, भू अनुदान और मध्यस्थों के विकास के बारे में, यहाँ पे ये वाला चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, जहाँ पे सामंतवाद से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है और टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पे भू अनुदान को लिया जाता है। तो ये वाला चैप्टर आप यहाँ पे थर्टी भारत में सामंत सामंतवाद के बारे में आप आई होप सो आपको पता होगा, और मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखे तो वहाँ पे आप यहाँ पे मैं एक चीज़ और सजेस्ट करूँगा, जैसे अभी साढ़े नौ बजे तक ये वीडियो आ जाएगी, अभी नौ बज के सत्तर मिनट हो रहा है, दस मिनट के बाद मैं ये वीडियो डाल दूंगा, साढ़े नौ बजे तक आप देख पाओगे। तो मैं रिक्वेस्ट ये करूँगा कि जैसे जो भी स्टूडेंट हैं जो वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को देखने के साथ साथ में जो टॉपिक मैंने सजेस्ट किया है, अगर आपने उन टॉपिक पढ़ रखा तो एक बार जरूर देखें। साथ ही साथ उससे भी बेटर ये रहेगा कि लास्ट टाइम पीरियड के अंदर में क्या होता है, आपको क्वेश्चन पेपर को स्टडी करना, ठीक है। तो लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी मैंने The E Nub के ऊपर में करवा रखा, तो वहाँ पे जाकर आप देख सकते हो, उसके प्लेलिस्ट के अंदर में आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा पाँच साल का, वो आप थोड़ा सा सुने जिससे आपके क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आएगा। साथ ही साथ MA History MHI-06 के अंदर में ऑलमोस्ट बारह तेरह टॉपिक जो इंडिविजुअल टॉपिक हैं, जो टॉप टेन टॉपिक के अंदर में आते हैं, की वाला टॉपिक, उन टॉपिक का मैंने अलग से शॉर्ट्स में वीडियो बना रखा है, ठीक है, छोटी छोटी वीडियोज़ हैं, उसको देख सकते हैं, चार मिनट सात मिनट वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, जिससे आप एक प्रॉपर नॉलेज उस वीडियो से रिलेटेड ले पाओगे। आगे बढ़ते हैं, अगर आप ब्लॉक नंबर फाइव की ओर जाओगे मध्यकालीन समाज के बारे में, तो मध्यकालीन समाज वन के अंदर में आपको टोटल तीन टाइप चैप्टर देखने के लिए मिलेंगे, ग्राम समाज, ग्रामीण समाज और ग्रामीण समाज प्रायद्वीपीय। तीन तरह से आपको क्वेश्चन मतलब पूरा दिख जाएगा। ये जो ग्राम समाज था, ग्राम समुदाय जिसको हम बोलते हैं, चैप्टर नंबर सिक्सटीन, जहां पे हम बात क्वेश्चन मतलब जो क्वेश्चन बनकर आता है ये ग्राम समुदाय होता क्या है, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है। विलेज कम्युनिटी जिसे हम गाँव में रहने वाले लोग किस किस तरह के लोग रहते हैं, किसका किस तरीके से लोगों का विभाजन किया गया है अलग अलग वर्गों के हिसाब से, लोगों के हिसाब से, ये क्वेश्चन यहाँ।
ग्रामीण समाज अगर हम उत्तर भारत की बात करें तो उत्तर भारत के अंदर में किस प्रकार का ग्रामीण समाज था, किसी किसानीकरण किस प्रकार से किया जाता था, जनजातीय समाज किस प्रकार का था, भारतीय समाज का स्वरूप किस प्रकार का था, ठीक है, उत्तर भारत का जो ग्रामीण समाज था उसका स्वरूप किस प्रकार का था, ये क्वेश्चन कुछ बनकर आता है, ठीक है। समाज के अंदर में व्यापार की स्थिति किस प्रकार की थी, समाज का स्वरूप किस प्रकार का था, यही क्वेश्चन आपको चैप्टर नंबर मिलेगा। चैप्टर नंबर 18 की ओर बढ़ोगे तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको बलूतेदार संगठन के बारे में क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, जो टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन पे कई बार पूछा जाता है कि बलूतेदार संगठन होते क्या है, बलूतेदार किसे कहते हैं, तो ये आप यहाँ पे लेके चल सकते हो, इसको पढ़ सकते हो। बाकी इसके अंदर में कुछ खास नहीं रहेगा। चैप्टर नंबर 18 के अंदर में एक क्वेश्चन आपको और दिखेगा, सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में जो दक्षिण भारत में एक ग्रामीण समाज था उसके ढांचे का किस प्रकार, मतलब किस प्रकार का ढांचा था प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में, ये बताना होगा। दक्षिण भारतीय समाज का, प्रायद्वीपीय समाज का, ठीक है, ढांचा किस प्रकार का था, ग्रामीण समाज का स्ट्रक्चर किस प्रकार का था, किस तरीके से लोग एक दूसरे से कनेक्टेड थे, क्या चीजें थी उनके बीच में, अलग डिवाइड में बटे हुए थे लोग, मतलब विभाजन था लोगों के बीच में, उसके बारे में। विभाजन का मतलब ये नहीं है कि वो हिंदू मुस्लिम में लड़ रहे हैं आपस में, ऐसा नहीं। विभाजन का मतलब काम के आधार पर, ठीक है, जीवन व्यापन के आधार पर। कोई बड़ी है तो उसको हमने बड़ी बोला तो उसका अलग वर्क ऑफ प्रोफाइल है, कोई लोहार है तो उसका अलग वर्क ऑफ प्रोफाइल है। तो इस तरीके से किस तरह से बटा हुआ था समाज में, ये आपको यहाँ पे चैप्टर नंबर। तो अगर पूरे ब्लॉक को देखो तो तीन चैप्टर आते हैं, तीन चैप्टर में से आपका चैप्टर नंबर 18 और चैप्टर नंबर 18 दोनों चैप्टर थोड़ा सही रहेगा, बट चैप्टर नंबर 18 में से कुछ टॉपिक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन भी बनकर आता है, तो चैप्टर नंबर 18 पे थोड़ा सा आपको ध्यान, बाकी आप यहाँ पे कुछ खास नहीं रहने वाला। अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं। आपका ब्लॉक नंबर जो आपका सिक्स्थ आएगा, जहाँ पे हम मध्यकालीन समाज, मध्यकालीन समाज दो के बारे में बात करते हैं। तो इसको अगर आप देखोगे तो टोटल यहाँ पे आपके पांच लेसन आते हैं मध्यकालीन, मध्यकालीन समाज से। तो मध्यकालीन समाज के अंदर में 19 से लेकर 23 तक के पूरे चैप्टर आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे, जिसके अंदर में अगर आप देखोगे 19 से 23 के बीच में, तो पहला चैप्टर आता है कि पश्चिम भारत में वंश और राजसंघ, जो पश्चिम भारत था उसके अंदर में वंश और राजसंघ का उदय किस प्रकार से हुआ। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन डायरेक्ट राजपूतों के से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है। प्रारंभिक मध्यकाल में राजपूतों की सामाजिक संरचना किस प्रकार से जो राजपूत वर्ग था उसकी सामाजिक संरचना थी मध्यकाल के अंदर, ये क्वेश्चन बन इस चैप्टर से। और अगले चैप्टर की ओर बढ़ोगे तो यहाँ पे उत्तर, उत्तरी, जो उत्तर भारत का जो शहरी समाज उसका उदय किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन रहता है कि मध्यकाल के दौरान में शहरी कुलीन वर्ग की स्थिति किस प्रकार में रहने वाले लोग थे, कुलीन वर्ग था, उनकी स्थिति किस प्रकार की थी, मध्यकाल में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार की थी, उत्तर भारत शहरीकरण सामाजिक वर्ग किस प्रकार, इससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ यहाँ जो महिलाओं वाला टॉपिक है ना वो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के तौर पे यहाँ पे स्टडी।
कई बार Exam में पूछा भी जाता है। चैप्टर नंबर 21 पे जाओगे तो प्रायद्वीपीय भारत में बदलता हुआ सामाजिक ढांचा से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है कि जो मध्यकालीन प्रायद्वीपीय भारत है उसके अंदर में किस तरह से समाज के अंदर में बदलाव हुआ। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा इस चैप्टर का, सूफीवाद से रिलेटेड रहता है कि दक्कन में सूफीवाद का प्रसार किस प्रकार, सूफीवाद का राजनीतिकरण किस प्रकार से हुआ, सामाजिक भूमिका किस प्रकार से रही, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। सूफीवाद को देखोगे ना तो लोगों के बीच में एक प्रभावशाली विचारधारा के तौर पर देखा गया। जो इस्लाम धर्म था या फिर जो मुगल शासक थे या सुल्तान सल्तनत काल के जो शासक रहे, ठीक है, गुलाम वंश के शासक रहे, तो सभी के अंदर में कहीं ना कहीं प्रभाव आपको सूफी संतों का देखने के लिए मिलता है, सूफी समाज का देखने के लिए मिलता है। उसको एक तरह से ना वाइल्ड कार्ड के तौर पे देखा जाता है, वाइल्ड कार्ड में या फिर मान लो ना कि किंग मेकर के तौर पे देखा जाता था। Wild card not a correct word, but king king maker बोल सकते। अगर सूफी संतों ने किसी का समर्थन किया कि ये वाला बंदा ना अच्छा है, इसको राजा बनना चाहिए, किसी का समर्थन किया तो राजा बन जाता। वो एक न्यायाधीश के तौर पे भी देखा जाता था कि वो एक इंटेलिजेंट बंदा है, बौद्धिक ज्ञान से भरपूर है, वो एक प्रॉपर सही तरीके से मतलब वो सलाह दे सकता है, सही चीज़ें से रेगुलेट करवा सकता है। तो इस तरीके से देखा जाता था संत, जो सूफी संत हुआ करते थे उनको देखा जाता था। तो ये वाला चैप्टर आपका सूफी संतों से रिलेटेड क्वेश्चन कई बार बहुत ज़्यादा Exam में आते हैं, तो यहाँ पे ये वाला चैप्टर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला है। साथ ही साथ आप चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर अगर 22 पे जाओगे सामाजिक धार्मिक आंदोलन के बारे में, तो समाज के अंदर में किस तरह से सामाजिक और धार्मिक आंदोलन चलाए जा रहे थे। नौवीं से चौदहवीं शताब्दी के अंदर में जो भक्ति आधारित जो सामाजिक आंदोलन थे उनका किस तरह से प्रभाव हुआ, किस तरह से उनका स्टार्टिंग हुआ भक्ति आधारित आंदोलन का नौवीं से बाद चौदहवीं शताब्दी के बीच में, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। संगम साहित्यों के अंदर में शक्ति जो मतलब भक्ति विकास, भक्ति परंपरा का स्टार्टिंग कैसे हुआ, किस तरह से भक्ति परंपरा की ओर गए, अलवर नयनार के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो उसमें सबसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा चैप्टर नंबर 22 के अंदर में। पर अगर मेनली मैं बात करूँ तो यहाँ पे अगर आप चैप्टर नंबर 22 के अंदर में तो सामाजिक धार्मिक आंदोलन जो रहा उसका स्वरूप किस प्रकार से रहा, यही क्वेश्चन देखने मिलता है। चैप्टर नंबर 23 अठारहवीं शताब्दी के अंदर में समाज और संक्रमण काल, ठीक है, जिसके अंदर में किस तरह से अठारहवीं शताब्दी तक के में जो विकास का दौर रहा, किस तरह से सुख और समृद्धि का शताब्दी के तौर पे देखा गया, ये भी यहाँ पे क्वेश्चन के। पर अगर पूरे ब्लॉक को देखोगे तो पूरे ब्लॉक के अंदर में जो चैप्टर नंबर 21 है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, और उसके साथ ही साथ में आपका जो चैप्टर नंबर 20 है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, 2021 ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी आप मेनली 21 के अंदर में अगर आप पढ़ रहे हो तो सूफी संतों के बारे में जरूर पढ़ के जाना, दक्कन के व्यवस्था कि दक्कन के अंदर में किस तरह से सामाजिक संरचना, ये पढ़ के जरूर जाना। ये दो टॉपिक कई बार Exam में घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। एक चीज़ आपको और याद रखनी है कि जैसे क्वेश्चन इतना सरल नहीं आता कि आपसे डायरेक्ट पूछ ले पूछ लिया जाएगा कि सूफी संतों के प्रभाव को बताइए। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा घुमा कर आता है, ठीक है, कि किस तरह का रोल रहा, ठीक है, इस्लामिक पूरी उसमें राजनीतिक प्रक्रियाओं के अंदर में या काल के अंदर, मुगल काल के अंदर सूफी संतों का क्या रोल रहा, ठीक है, बहुत ज़्यादा घुमा कर, मैं बहुत सिंपल बता रहा हूँ आपको, बहुत ज़्यादा घुमाकर पूछा जाता है जिसमें क्वेश्चन सॉल्व नहीं, जो बहुत सारे Students का जिनका Exam हो चुका है M H M H I zero five मतलब थ्री का हुआ था जिनका, और इससे पहले भी जितने Exam हुए ना, इस बार पैटर्न थोड़ा सा चेंज किया गया है क्वेश्चन पूछने का, जिसमें डायरेक्टली क्वेश्चन ना दो पार्ट में पूछा जाता है। फर्स्ट पार्ट क्या होता है कि क्वेश्चन का मतलब क्या है वो आपसे पूछा गया जो आप बुक वाले नॉलेज को देते हो। दूसरा पार्ट आपके विजन के अनुसार पूछा जाता है कि आपका क्या मानना है, आप इस टॉपिक को लेकर क्या सोचते हो, क्या आपकी आइडियोलॉजी है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन बने। तो दो संदर्भ में पूरा पूरा आपको देखने के लिए मिलेगा। तो दोनों संदर्भ में आपको सीखने की जरूरत है, टॉपिक्स को पढ़ने की जरूरत है टॉपिक को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर मैं आगे बात करूँ तो यहाँ पे आप देखोगे ब्लॉक नंबर सेवन, जहाँ पे हम बात करते हैं आधुनिक समाज। जो मॉडर्न सोसाइटी थी किस प्रकार की थी मॉडर्न सोसाइटी। मॉडर्न सोसाइटी के अंदर में टोटल चार चैप्टर आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप पहला चैप्टर देखो मॉडर्न सोसाइटी का, आधुनिक समाज, तो आधुनिक समाज के अंदर में भारतीय सामाजिक संरचना के विषय में किस प्रकार का जो राष्ट्रवादियों का, जो समाज सुधारकों की धारणाएं थी ना, आइडियोलॉजी थी ना, ठीक है, स्ट्रक्चर किस प्रकार का है समाज का, ठीक है, उससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है समाज सुधारकों का। देखो समाज के अंदर में ना कुछ भी चीज हो रहा है, मान लो कोई व्यक्ति है जिसने एक विजन उठाया कि भैया मुझे ना सुधार, साफ सुथरा, तो सभी लोगों की अलग अलग धारणा, सभी लोगों की अलग अलग सोच है, कभी भी सोच वहां पे नहीं मिलती है। तो उस एक प्रॉपर प्रॉपर एक समाज सुधार जो पूरा टिप्पणी टॉपिक है उसको लेकर किन व्यक्तियों का क्या अवधारणा है, यहाँ पे टॉपिक ये बनकर आता है। सॉरी, चैप्टर नंबर ट्वेंटी फोर की अगर मैं बात करूं तो सामाजिक धार्मिक आंदोलन की अवधारणा, क्या आइडियोलॉजी, ये टॉपिक एक इंपॉर्टेंट है। ये सिंपल सा यही क्वेश्चन बन जाता है, सामाजिक धार्मिक अवधारणा को बताइए, ठीक है। समाज के अंदर में क्यों इस आंदोलन की शुरुआत की गई, तो समाज के अंदर में बहुत सारी कुरीतियां होती हैं। जब भी कोई आंदोलन स्टार्ट किया जाता है ना, उसके कारण से उससे जीतने के लिए इस तरह के आंदोलन, तो समाज के अंदर में क्या कुरीति को लेकर यहाँ स्टार्ट किया गया। नए ऐतिहासिक संदर्भ में जातियों का क्या अध्ययन हुआ, किस तरीके से अध्ययन किया गया, तो जातियों से अध्ययन रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है, बट कुछ खास नहीं रहेगा। चैप्टर नंबर ट्वेंटी सिक्स की ओर जाओगे तो ग्रामीण शहरी गतिशीलता का स्वरूप और समुद्र पार प्रवासन के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। यहाँ पे भी कुछ खास नहीं है, मतलब नॉर्मली ये पूछा जाता है प्रवासन का इतिहास लेखन क्या रहा। प्रवासन मतलब क्या होता है, प्रस्थान या प्रवासन मतलब विस्तार, एक जगह से विस्थापन भी बोल सकते हो आप, एक जगह से दूसरी जगह। जैसे लोग भोजन की तलाश में अलग अलग मकसद से एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल, ठीक है, तो ऐसा नहीं था ट्रैवल कर रहे हैं। आज के समय में आप अमेरिका जा रहे हो तो आपके लिए प्रॉपर वीज़ा, प्रॉपर एक मैनेजमेंट कि आपको इस तरीके से जाना है, कुछ करोगे तो आपका वीज़ा, ठीक है, आपका पासपोर्ट रख लिया जाएगा, बट बहुत सारे रूल रेगुलेशन कानून बना दिए गए। पर स्टार्टिंग के टाइम पे देखोगे तो यूरोप के अंदर में ना ऐसे ही लोग विस्थापित हो गए। एक सबसे बड़ा रीजन इसका माना गया भोजन की तलाश में, वातावरण के परिवर्तन, ये सारे कुछ यहाँ पे रीजन देखे गए जिससे विस्थापित हुए। तो किस तरह से लोगों का विस्थापन हुआ, ठीक है, किस तरह से लोगों का प्रवासन हुआ, यहाँ पे इससे रिलेटेड क्वेश्चन कुछ खास नहीं रहने।
चैप्टर नंबर 27 जहाँ पे हम बात करते हैं शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में सामाजिक संरचनाओं को लेकर। अगर चैप्टर नंबर 27 को देखोगे तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है उपनिवेशवाद ने ग्रामीण क्षेत्रों में वर्ग संरचना पर प्रभाव। जो उपनिवेशवाद की आइडियोलॉजी थी उसके अंदर में ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में क्या प्रभाव पड़ा, उसका क्या आइडियोलॉजी, इससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ को देखने के इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, तो इसको यहाँ पे कर सकते हो। पूरे ब्लॉक के अंदर में अगर आप पढ़ रहे हो चैप्टर नंबर 24 से, तो यहाँ पे चैप्टर नंबर 24 का जो क्वेश्चन था आपका जातियों, मतलब 24 का जो क्वेश्चन था आपका आ, सामाजिक धार्मिक आंदोलन की अवधारणा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और आपका जो क्वेश्चन रहेगा पर उपनिवेशवाद में ग्रामीण क्षेत्रों की वर्ण संरचना को लेकर, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी इस चैप्टर के अंदर में, इस ब्लॉक के अंदर में नॉर्मली आप सामाजिक संरचना किस प्रकार से, मतलब धार्मिक और आंदोलन के अंदर में जो धारणाएं थी ना, आइडियोलॉजी थी लोगों की, उससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ सकते हो। चैप्टर नंबर ये वाला टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट। अब चैप्टर नंबर एट की, ब्लॉक नंबर एट की बात करूं मैं, तो उपनिवेशवाद के अंतर्गत सामाजिक मुद्दों के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो इस चैप्टर के अंदर में, इस ब्लॉक के अंदर में टोटल पांच चैप्टर आते हैं। अगर आप पांचों चैप्टर को देखोगे तो पहला जो आपका चैप्टर मिलेगा जिसमें हम बात करते हैं उपनिवेशिक वन नीतियों और आपराधिक जनजातियों के बारे में। देखो ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, यहाँ पे भारत में ऐसा आई थी वो हमें गुलाम बनाने के लिए, तो इसका ये मकसद नहीं था कि हम भारत का विकास करें, कुछ नहीं था। ठीक है, आज के समय में लोग बहुत सारे उनको अप्रिशिएट करते हैं कि यार ट्रेन उनके कारण से आ गया, संसद भवन उनके कारण से बन गया, बहुत सारी चीज़ें हैं जो उन्होंने किया, बट कहीं ना कहीं उनका अपना खुद का इंटरेस्ट था, ठीक है, कि अपने इंटरेस्ट के लिए कर रहे। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। साथ ही साथ आप अगर आप इस चैप्टर के अंदर में पढ़ोगे तो क्या पढ़ाओ पढ़ोगे आप कि जंगलों में रहने वाले लोग थे तो किस तरह से उनको दबाया गया, ठीक है, उनको लेकर क्या कानून बनाया गया, किस तरीके से उनको जंगलों से हटाया गया, किस तरीके से ब्रिटिश सरकार चाहती थी कि वो मुख्य धारा के साथ में जुड़े, संथाल वर्गों का किस तरह से पतन किया गया, साथ ही साथ वनों को लेकर किस तरह की नीतियां बनाई, वनों को लेकर नीतियां क्या बनाई गई कि जंगलों का दोहन कैसे किया। First world war second world war का टाइम, तो दोनों जगहों पे दोनों टाइम पीरियड के अंदर में देखोगे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पीरियड, तो ब्रिटिश सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा धन की जरूरत थी, ज़्यादा से ज़्यादा संसाधनों की जरूरत थी, कच्चे मटेरियल की जरूरत थी, जिसके लिए उन्होंने भारत जो था सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स के तौर पे देखा, जहाँ से जंगलों का दोहन, वनों का दोहन किया गया, ठीक है, बड़े मात्रा में पेड़ों को काटा गया। इसका मेन यूज़ क्या था कि वो ब्रिटिश सरकार के द्वारा इन सब चीज़ों का उपयोग किया जा सके, तो जिसके कारण से ये चीज़ें की गई। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जंगलों को काटने के लिए वहाँ पे रूल रेगुलेशन बना कि आप ये नहीं कर सकते, जिसके कारण से जो वहाँ के जो लोग थे आपराधिक जनजातियाँ के तौर पे उनको जाना गया, जो जंगल में रहने वाले थे ना जनजातीय लोग थे, उनके साथ में यहाँ पे डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट होता है, जिसके कारण से यहाँ पे आपराधिक जनजातियों के उनको कड़ी सजाएं दी गई। उनके साथ में कई सारे रूल रेगुलेशन बनाया गया कि अगर आप ऐसा करोगे तो आपके खिलाफ ये एक्शन लिया जाएगा। तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। वन नीतियों से रिलेटेड वन को तीन पार्ट में बांटा गया था, आरक्षित, संरक्षित और ग्रामीण वन के तौर पे। आरक्षित वन जिसका दोहन सबसे ज्यादा हुआ उसको आरक्षित वन के अंतर्गत रख दिया, संरक्षित वन जो राज्य के कंट्रोल में हुआ करता था, और ग्रामीण वन जो गाँव के आसपास की जो क्षेत्र।
बोलते थे, जिनके अंदर में डिपेंडेंसी जो थी लोगों की रोज़मर्रा के जीवन के लिए रहती थी। ठीक है, चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन की ओर बढ़ते हैं, जहाँ पे हम बात करते हैं उपनिवेशवाद में महिलाओं की स्थिति के बारे में। ये वाला चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट है। उपनिवेशवाद के अंदर में महिलाओं की अगर आप स्थिति के बारे में बात करो तो समाज सुधार आंदोलन के अंदर में महिलाओं को क्या प्रभाव, ठीक है, जो समाज सुधार आंदोलन भारत के अंदर तो उसका इम्पैक्ट महिलाओं के ऊपर में क्या पड़ा, ठीक है, महिलाओं के ने किस तरीके से उसके अंदर में पार्टिसिपेट किया और महिलाओं की राजनीतिक, ये क्वेश्चन। तो ये वाला चैप्टर भी आपका, क्योंकि देखो कभी भी आपके बुक के अंदर में महिलाओं से रिलेटेड टॉपिक बने, सामंतवाद से रिलेटेड टॉपिक, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक के तौर पे देखे जाते हैं। कई बार क्वेश्चन बिना पूछे भी, कभी कई बार रिलेवेंट भी नहीं कर रहा होता है टॉपिक, फिर भी क्वेश्चन लिया जाता है, तो महिलाओं से क्वेश्चन आप पढ़ के चलने हैं। साथ ही साथ आप चैप्टर नंबर थर्टी की ओर बढ़ोगे तो सामाजिक भेदभाव से क्वेश्चन बनकर आता है, जिसमें उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में भारतीय समाज के जो विभिन्न वर्ग थे, निम्न वर्ग था, उसके अंदर में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार की थी, परिस्थिति किस प्रकार की थी, किस तरह के कंडीशन थे महिलाओं के, ठीक है, निम्न वर्ग के अंदर में सामाजिक जो भेदभाव होता है, लिंग भेद आधार, जो लिंग भेद के आधार पर, लड़का लड़की के आधार पर, गोरे काले के, नस्ल भेद के आधार पर, तो किस तरह से समाज के अंदर में भेदभाव देखा गया, उससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आता है। जन विरोध और सामाजिक संरचनाओं से अगर मैं बात करूँ तो चैप्टर नंबर थर्टी वन, जहाँ पे उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में जन, जन विरोध की मुख्य विशेषताओं से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है, किस तरह से जन विरोध हो रहा था उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। और चैप्टर नंबर थर्टी टू जहाँ पे हम बात करते हैं उपनिवेशवाद के अधीन जनजातियों के अध्ययन के बारे में, जो जन, जनजातीय समुदाय था किस तरीके से उनका अध्ययन किया गया, ठीक है, उपनिवेशवाद के जो भारतीय जनजातीय समुदाय था और उसके ऊपर में अंग्रेजी विचारधारा क्या, जो ब्रिटिश सरकार के लोग थे उनका क्या मानना था भारतीय जनजातीय समुदाय, बेसिस क्वेश्चन बन के आ जाता है। पूरे ब्लॉक की बात करूँ तो पूरे ब्लॉक के अंदर में क्वेश्चन रहेगा चैप्टर नंबर ट्वेंटी और चैप्टर रिलेटेड क्वेश्चन आपको Exam में देखने के लिए यहाँ पे। देखो अगर मैं पूरे बुक की बताऊँ जीरो सिक्स तो इंपॉर्टेंट बुक है, थोड़ा सा लेंथी बुक है, ज़्यादा टाइम पीरियड को कवर करते हैं, बट सबसे प्लस पॉइंट ये है कि बुक ईजी है, ईजिली आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, ज़्यादा डेट वेट की ज़रूरत नहीं है, झंझट, आप ईजिली एक्सप्लेन कर सकते हो, ईजी बुक है, ईजिली आप इसको। तो हर एक ब्लॉक के अंदर मैंने आपको एक दो चैप्टर बताए हैं कि आप इन चैप्टर को पढ़ के, अभी साढ़े नौ हो रहे हैं, आराम से आपका बारह एक दो बजे से ही पेपर तक अगर आप आधा आधा घंटा भी दोगे ना तो आराम से इन सारे चैप्टर को कर सकते हो, ईजिली कर सकते हो, कुछ ज़्यादा दिक्कत। और आपने पहले से भी पढ़ रखा होगा, पहले से भी कर रखा होगा, तो थोड़ा सा आपको एक रफली अंदाज़ा मिल जाएगा कि ये वाला चैप्टर मैंने नहीं पढ़ा तो इसको भी पढ़ के जाना चाहिए, ये वाला तो ये मेरे हिसाब से आपके लिए suggestion. End of the video यही मैं बोलूँगा कि आप अगर हमारी वीडियो लग रही है आपको, हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर पहुँचाएँ। जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पे भी हमारी करें, जिससे और भी स्टूडेंट हैं जो MA History करना कर रहे हैं या उनके पास वीडियो नहीं है, प्रॉपर गाइडेंस नहीं है, तो हमसे जुड़ सके, जिससे हम गाइड भी। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा, मिलते हैं वीडियो के अंदर।